मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। काफ़ी मेहनत के बाद, पाँच साल इंतज़ार के बाद बच्ची को इस पद हासिल हुआ, इसका मैं बयान नहीं कर सकता। लगातार मेहनत करती रही और उसकी मेहनत को देखते हुए ऐसा लगा कि डिप्टी कलेक्टर से भी ऊंचा कोई पद होता तो हासिल कर लेती।
मुझे बहुत गर्व हो रहा है मेरी बेटी पर कि उसने इतनी मेहनत की, वो सफल हुई उसकी।
हाँ।
पूरा परिवार का सहयोग भी रहा
हम्म।
भाई बहन
और उसमें जुनून देखा कि उसमें पढ़ाई में लगन है और मेहनत भी बहुत, संघर्ष भी बहुत किया उसने।
हम्म।
पूरे पहले अटेम्प्ट में ही दोनों समय उसने क्लियर किया।
पहले अटेम्प्ट पहले अटेम्प्ट में ही उसने मतलब
नमस्कार, मैं हूं Deependra Singh Kushwaha, लोगों के संघर्षों की कहानियां सुनाता हूं और आज आपको एक बड़े संघर्ष के बाद जो डिप्टी कलेक्टर बनी है मैडम, उनसे मिलाने जा रहे हैं आदरणीय मंजूषा खत्री मैडम। कैसे हैं आप मैम?
बढ़िया हूँ।
आपके लिए बहुत बहुत बधाई। दो 2020 में आप डिप्टी कलेक्टर पद प्राप्त हुआ है, तेईसवीं रैंक आई है मैम की, और इसके पहले भी हम इंटरव्यू ले चुके हैं मैम का MPPSC के सामने, वहाँ पर भी मैम ने उन-, उन्नीस का इंटरव्यू दिया था उस टाइम, है ना?
Thank you. हम्म। हाँ, 19 का 4 अक्टूबर को।
तो मैम अभी कैसा लग रहा है आपको?
बहुत अच्छा लग रहा है, मेरे लिए भी सरप्राइजिंग था और 2019 का 2019 का जो इंटरव्यू था और जो रिजल्ट था वो बहुत अवेटेड था सभी के लिए, मतलब सभी के पेरेंट्स के लिए और एस्पिरेंट्स के लिए। तो फाइनली ये रिजल्ट आया और मैं बहुत खुश हूँ, मेरे लिए बहुत सरप्राइजिंग है।
मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है क्योंकि काफ़ी मेहनत के बाद, पाँच साल इंतज़ार के बाद बच्ची को इस पद हासिल हुआ है, जिसका मैं बयान नहीं कर सकता।
एक मतलब एक चार साल पाँच साल लंबा दरमियान था, तो आप भी इनको मोटिवेट करते रहे होंगे कि मोट-, लगातार क्या अस-, असफलताएं और लगातार इतना टाइम हो, बढ़ रहा था तो बहुत मुश्किल हो जाता है बच्चों के लिए भी, पेरेंट्स के लिए भी। तो आपने क्या खासियत देखी अपनी बेटी में कि उनका जुनून लगा रहा, नहीं तैयारी करेंगे हम?
वो लगातार मेहनत करती रही और उसकी मेहनत को देखते हुए ऐसा लगा कि डिप्टी कलेक्टर से भी ऊंचा कोई पद होता तो हासिल कर लेती।
बिल्कुल श्योर। उस दिन इंटरव्यू हमने जब लिया था पीएससी के सामने, मैडम साहब ने बोला इस बार डीसी पक्का है आपका।
परेशान या रिजल्ट ना आने के कारण मतलब बच्चे दूसरे भी परेशान हुए, ये लेकिन ज़्यादा परेशान थी कि भाई उसमें मुझे कुछ मालूम पड़ जाए और इसके कारण हम भी सारे परेशान थे।
हम्म, हम्म,
लेकिन ठीक है, मैं भी एक एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में हूँ तो सहकारिता विभाग से बिलोंग करता हूँ, तो मुझे इतनी खुशी हुई और मेरे विभाग और सभी को खुशी हुई।
जी जी।
मैं सभी को धन्यवाद कहना चाहता हूँ।
हाँ, आप एक माँ के तौर पे बच्ची का माँ से बहुत ज्यादा कनेक्शन रहता है, मैंने अपनी सिस्टर को देख के भी फील किया हुआ है, तो आपको कैसा लग रहा है आज?
जी। जी। हाँ। मुझे बहुत गर्व हो रहा है मेरी बेटी पर कि उसने इतनी मेहनत की, वो सफल हुई उसकी।
हाँ। हाँ।
और हमारे परिवार में भी नाम कमाया।
नाम हुआ, नाम कमाया बेटी नाम का,
हाँ, उसने नाम बेटी के ने नाम कमाया पूरे परिवार में।
हाँ हाँ। और एक कहते ना कि, आ, लोग आजकल, आजकल तो कम हो गया है, लेकिन फिर भी लड़कियों को लोग आगे नहीं बढ़ाने देते, तो आपने इतना जद्दोजहद करके आगे बढ़ाया, तो इसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे और, और पेरेंट्स को जो अपने बेटी को थोड़ा सा
और हाँ। हाँ। नहीं। हाँ।
परिवार का सहयोग,
हाँ, पूरा परिवार का सहयोग भी रहा
हम्म, हम्म,
भाई बहन
और उसमें जुनून देखा कि उसमें पढ़ाई में लगन है और मेहनत भी बहुत, संघर्ष भी बहुत किया उसने।
हम्म,
पूरे पहले अटेम्प्ट में ही दोनों समय उसने क्लियर किया।
पहले अटेम्प्ट पहले अटेम्प्ट में ही उसने मतलब
क्लियर किया।
जी।
तो आप क्या देखते होंगे कि कितने घंटे पढ़ लेती थी दीदी यहाँ पे यहाँ पे बैठ बैठ?
ये पूरे समय मतलब लगी रहती थी, मोबाइल भी बाहर कमरे में अंदर हम
अप, अप, अपने हिसाब से टाइम मैनेज करके पूरा पढ़ती।
हम्म।
खाने के लिए भी हम बोलते तब खाती करती
मैंने कभी भी अ, आवर्स फिक्स नहीं करे,
हम्म हम्म।
ऐसे।
मतलब टाइम घंटों से कभी फिक्स नहीं करा कि मुझे इतने घंटे पढ़ना है या इतना कुछ करना है।
हाँ। पढ़ना है या नहीं।
रीज़न बीइंग क्योंकि मैं इंदौर से बिलोंग करती हूँ, तो मेरा घर था और मुझे घर पे रह के ही पढ़ना रहता था।
हाँ।
तो आप समझ सकते हैं घर पे बहुत सारी चीज़ें होती है, बट हाँ उसके साथ मैनेज करके जो मैंने पढ़ा है उसकी वजह से आज मैं यहाँ हूँ। मैंने घर पे रह के पढ़ाई करी है, मेरे लिए बहुत बड़ी बात है सभी के लिए, क्योंकि आजकल अ, जिस तरीके से देखा जा रहा है सभी को लाइब्रेरी कल्चर है और बहुत सारी चीज़ें, तो इस वजह से घर पे प- बच्चों को पढ़ने की आदत नहीं है।
हम्म।
बट मैंने धीरे-धीरे आदत डाली, उसके साथ एडजस्ट करा। ये चीज़ मुझे बहुत गर्व वाली लगती कि हाँ मैंने घर से बैठ के अपनी तैयारी करके MPPSC में अपनी रैंक हासिल करी है।
आप जब देखते होगे और बच्चों को देखते होगे और अपनी बेटी को देखते होगे तो आज आपको कैसा फील हो रहा है?
हम्म। हम्म।
मतलब एक अंदर से कैसा लग रहा है? बिल्कुल
बहुत खुशी हो रही है, मतलब उसको जाहिर नहीं कर सकते।
शब्दों में नहीं निकाल सकते।
हाँ, बहुत ज्यादा खुशी हो रही है। हाँ।
तो जैसे अब इनका सिलेक्शन हो गया है तो अब आप क्या चाहते हैं?
हाँ। अब बस जल्दी से पोस्टिंग मिले।
पोस्टिंग हो जाए जल्दी से।
<laughs> जल्दी से पोस्टिंग हो, क्योंकि बहुत समय नी- बीत चुका है ना, पाँच साल हो गए, रिजल्ट बहुत, हाँ जल्दी जल्दी पोस्टिंग हो।
अब पोस्टिंग जल्दी जल्दी हो जाए। तो ये आपकी इतनी बड़ी जर्नी रही है, अब आपको ये मुकाम भी हासिल हो गया है, अब क्या आगे भी आपको तैयारी करना है क्या?
अ, अभी फ़िलहाल तो मैं अ, जो मुझे पद मिला है उसमें मैं संतुष्ट हूँ और मैं इसमें अपना अपना अच्छा और 100% देने की कोशिश करूँगी। बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा क्योंकि अभी नायब तहसीलदार अ, बनी थी, अब नायब तहसीलदार से मैं डिप्टी कलेक्टर बनी हूँ, तो मुझे कार्य नए सीखने को मिलेंगे, ट्रेनिंग में बहुत एंजॉय करने को मिलेगा। मैं इस पल को वापस अ, रिपीट नहीं होगा इसलिए इस पल को एंजॉय करूँगी और सीखूंगी और जहाँ मौका मिलेगा वहाँ से मैं शुरू करूँगी। अभी मुझे रास्ता इतना दिख रहा है कि मेरा सिलेक्शन हुआ है, मुझे ट्रेनिंग लेके उस पर कार्य करना है, उसके बाद मुझे आगे रास्ता जो दिखेगा मैं उस पर कार्य करूँगी।
और आप छोटे भाई हैं दीदी के, तो आपको कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत खुशी हो रही है और इंस्पिरेशन मिल रही है इनसे कि आगे अपन भी कुछ कर सकते हैं।
अच्छा, घर में ऐसा होता है ना, घर में कोई बड़ा कर ले तो पूरे परिवार वालों के लिए इंस्पिरेशन हो जाता है।
एक हाँ तो
तो आपके यहाँ तो रात भर से कॉल आ रहा होंगे आपको?
जी बहुत कॉल आ रहे हैं, बहुत कि बच, सभी को
रात भर लोग सोए नहीं है।
हाँ हाँ,
खुशी हो रही है बहुत ज्यादा, कॉल पे कॉल, कॉल पे कॉल, पूरे रात हो गई हमें।
पूरी रात सोए नहीं हम।
पूरी रात नहीं सोए?
<laughs> हाँ, पूरी रात नहीं सोए।
जो जो मतलब शुभचिंतक लोग हैं मतलब
जो हाँ
हाँ बिल्कुल,
उन्होंने भी इतना मतलब
बहुत कि पहले अटेम्प्ट में ही बच्ची ने क्लियर कर लिया तो बहुत खुशी हो रही है, मतलब बहुत ही ज्यादा।
खुशी हो गए।
अपना तो जताया मतलब रात रात में भी फ़ोन करना और जगह होना
हाँ। हाँ,
हम्म हम्म,
बात होना मतलब ये वो
ऐसा।
बड़ी बात है अपने आप।
बड़ी।
वो सबसे अच्छी चीज़ मेरे साथ ये रही है कि एक होता है कि लोग रिजल्ट देख के शॉक्ड होते हैं, बट मेरे साथ जितने लोगों का कॉल आया सभी का उनका यही कहना था कि मुझे आपका नाम देख के बहुत अच्छा लगा। तो मेरे लिए पद के साथ ये जो मैंने जो कमाया है व्यवहार से या कैसे भी, वो मुझे बहुत अच्छा लगा कि लोग मेरे सिर्फ नाम देख के बहुत खुश है कि आपका नाम देख के हमको इतनी खुशी मिली कि पर्सनली कॉल करके बोले कि हमें बहुत अच्छा लगा और रियली में उन्हें अच्छा लगा। तो ये, ये जान के बहुत अच्छा लगता है कि लोगों को इतनी खुशी मिलती है। आगे भी मैं कोशिश करूंगी कि मैं ऐसे ही कुछ अच्छा करूं।
और जैसे अब आप तैयारी हो गई, आपके डिप्टी कलेक्टर हो गए, तो इस संघर्ष में आपको मतलब कभी-कभी ऐसा डिमोटिवेशन फील होता होगा कैसे?
बहुत होता है, बहुत होता है, डेफिनेटली होता है। और घर पे रहकर भी हमें डिमोटिवेशन होता है क्योंकि पेरेंट्स को हम देखते हैं काम करते हुए, पेरेंट्स को हम देखते हैं कि हमारा टाइम जा रहा है और वो चीज़ उन्हें भी दिख रही है, तो और ये बहुत टफ हो जाता है डिमोटिवेशन वाला फेज।
हम्म।
बट धीरे-धीरे पेरेंट्स हैं, फैमिली है, फ्रेंड्स है, सभी से मिलके ये सब चीज़ें संतुलित हो जाती है तो थोड़ा अच्छा लगता है। जहाँ तक मुझे लगता है फ्रेंड्स, फैमिली, इन सब से चीज़ें बहुत बैलेंस हो जाती है कि आप बहुत ज़्यादा डिमोटिवेट नहीं होते। अदरवाइज अगर एक बार आप डिमोटिवेशन के जोन में चले गए तो आपके लिए ये एग्ज़ाम क्लियर करना बिल्कुल नामुमकिन सा हो जाता है। और मैं सभी गुरुओं को, अ, मेरे माता-पिता को और मेरे ईश्वर को सबसे पहले धन्यवाद देना चाहूँगी, जिनकी वजह से आज मैं यहाँ हूँ, जो भी हूँ उनकी वजह से ही हूँ।
मैडम की आंखों में आंसू आ गए। सच में एक ये आप, आपसे ही बात करना है आदरणीय मैडम से, तो अपन सेट करना थोड़ा सा, आदरणीय मैडम से अपन डिटेल में इनकी स्ट्रेटजी का वीडियो आराम से लाएंगे। अभी अपन फैमिली से बात कर रहे हैं, इनका स्ट्रेटजी पूरा प्रॉपर तरीके से आपको पूरा समझाएंगे मैडम कि उन्होंने कैसे मेंस लिखा, प्री की तैयारी कैसे की और कौन कौन सी बुक्स हैं, नोट्स हैं, कोचिंग है, इन सब के बारे में अपन डिटेल में बात करेंगे। लेकिन अभी अपन फैमिली से बात करते हैं।
जी।
तो आ-, आप मतलब मुझे आपको देख के बहुत खुशी हो रही है कि आप मतलब अंदर से बहुत खुश लग रहे हैं।
जी, बहुत खुशी हो रही है।
तो
रात, रात दिन कामना की इन्होंने कि
और
हाँ।
बस आज होगा कल होगा,
हम्म। कल होगा।
कल होगा।
लेकिन आज और कल और पाँच साल किसको मतलब कहते हैं, मतलब पाँच साल बहुत होते हैं कोई कोई एक इस चीज़ का रिजल्ट और फिर उसके बाद भी उसमें कुछ न कुछ इतनी परेशानियां आना कि मतलब किसी को कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या करना क्या नहीं।
बहुत होते हैं। हम्म, हम्म। तो इसके साथ ही आ, आप सभी लोगों को बहुत बहुत बधाई और हम डिटेल में वीडियो जरूर लाएंगे।
Thank you.
और मैडम के लिए भी बहुत बहुत बधाई, आपका सिलेक्शन हुआ है और हमारे तरफ से भी छोटा सा एक उपहार है मैम के लिए <laughs> आप सबके लिए।
Thank you so much.
Thank you.
थैंक यू, आप सभी
Thank you.
Thank you.
का शुक्रिया, थैंक यू।
Thank you.